हेलो दोस्तों, आज बनाते हैं एक नई रेसिपी ब्रेड के नए तरीके से स्प्रिंग रोल, एकदम लाजवाब, हेल्दी एवं टेस्टी। चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट डालते हैं, इसको कैसे बनाते हैं। लेते हैं आलू आलू लेंगे, दो आलू लेंगे, अच्छी तरीके से इसे फोड़ लेंगे। आलू पूरी तरह से बॉयल हो चुके थे, कम से कम पहले बॉयल करके इसे छील लिया था। उसके बाद कुछ डालेंगे, काटेंगे इंग्रेडिएंट, जैसे प्याज हो गया, हरी मिर्च हो गया, हरी धनिया हो गई। उसके बाद इसी बाउल में सर्व कर देंगे हरी मिर्च हो गया, प्याज, उसके बाद हरी धनिया। सारे कटे हुए हरी धनिया और मिर्च मिक्स करने के बाद इसमें डालते हैं कुछ इंग्रेडिएंट मसाले। वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, वन टेबल स्पून नमक, वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर। उसके बाद इसमें ऐड करते हैं एक टेबल स्पून लगभग चाट मसाला। चाट मसाला ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरीके से मसल मसल के इसी आलू में फोड़ लेंगे, मतलब मिक्स कर लेंगे। उसके बाद अब आते हैं, एक लेंगे बाउल, बाउल में डालते हैं एक कप आटा। आटा डालने के बाद इसमें डालते हैं थोड़ा सा पानी। पानी डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से बैटर को पूरी तरह से लिक्विड फॉर्म में बनाएंगे कि बैटर पूरी तरह से इसके लेप लगा सके। उसके बाद अब आते हैं ब्रेड पे। ब्रेड मैंने ले लिया है, ब्रेड वो भी लिया है, ब्राउन ब्रेड लिया है, आटे वाली ब्रेड नहीं लिया, ब्राउन ब्रेड अच्छी लगती है खाने में। उसके बाद इसकी कटिंग करेंगे। कटिंग के जो ब्लैक वाला पार्ट है इससे काट देंगे पूरी तरीके से चाकू से। देख सकते हैं मैंने ब्रेड की कटिंग अच्छी तरीके से कर दिया है। आराम से काटेंगे, ज़्यादा पार्ट ना आए पाए, मतलब खाली ब्लैक वाला पार्ट आए। देख सकते हैं मैंने पूरी तरीके से ब्रेड की कटिंग कर लिया हूँ। आपको उठा के दिखाता हूँ, एकदम ब्रेड पूरी तरह से कट चुकी है। उसके बाद इसे एक प्लेट में रख लूँगा। उसके बाद देख सकते हैं चारों तरफ ब्रेड पूरी तरह से अच्छी तरह से कट चुके हैं। उसके बाद अब लेते हैं एक पीढ़ा, पीढ़े पे रखते हैं ब्रेड। ब्रेड रखने के बाद इसको अच्छी तरीके से बेल के बड़ा कर देंगे, मतलब एकदम जैसे रोटी बेली जाती है उसी, उसी तरीके से इसे बेल लेंगे ब्रेड को। और मेरी पूरी सारी ब्रेड पूरी तरीके से बेल चुकी है। उसके बाद इसी में लगाते हैं आलू का थोड़ा सा भरता, जो मैंने अभी लगाया था, अभी बनाया था पूरी तरीके से। उसके बाद में सारी ब्रेड आलू के भरते को लगा देंगे इसी में। उसके बाद साइड में लगाएंगे लेप, जो मैंने अभी तैयार किया था आटे का। लेप लगाने का ये उद्देश्य रहेगा कि पूरी तरीके से ब्रेड पूरी तरह चपक जाएगी। देख सकते हैं मेरे सारे स्प्रिंग रोल बना लिया हूँ ब्रेड के, और अंदर से स्टफिंग होगी आलू की भरते की। आप देख सकते हैं पूरी तरह से मेरा डो तैयार हो चुका है, मतलब बैटर तैयार, डो तैयार हो चुका है। उसके बाद में चढ़ाते हैं कढ़ाई। कढ़ाई में डालते हैं दो टेबल स्पून बड़े से ऑयल। ऑयल डालने के बाद इसी में सर्व कर देंगे। सर्व करने के बाद इसको अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे, एक नए अंदाज से, नए तरीके से फ्राई करेंगे और ज़्यादा डीप फ्राई नहीं करेंगे, हल्के फ्राई करेंगे क्योंकि ब्रेड आराम से फ्राई हो जाती है। उसके बाद में कलछुल की सहायता से इसे चलाते जाएंगे। देख सकते हैं मेरे स्प्रिंग रोल पूरी तरह से बन के तैयार हो चुके हैं ब्रेड के। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे।
ज़्यादा नहीं फ्राई करेंगे, नहीं तो एक काले दिखेंगे, एकदम खाने में करछले लगेंगे। ऐसे एक बाउल, इसे एक प्लेट में सर्व करेंगे। देख सकते हैं मेरी ब्रेड के स्प्रिंग रोल पूरी तरीके से बन के तैयार हो चुके हैं, एकदम लाजवाब, हेल्दी एवं टेस्टी। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। मॉर्निंग के breakfast में अब इसे सर्व करते हैं एक प्लेट में। देख सकते हैं कड़क स्प्रिंग रोल पूरी तरह से बन के तैयार हो चुके हैं, एकदम लाजवाब, हेल्दी एवं टेस्टी। फिर मिलते हैं नई रेसिपी में। जय हिंद, जय भारत।